नमस्कार दोस्तों, बेहद खूबसूरत और पवित्र फूल माने जाने वाला ब्रह्म कमल वर्ष में एक बार अतः पाँच या दस या ग्यारह वर्षों में खिलता है। यह जिसके घर में भी खिल जाए उसे भाग्यशाली और ब्रह्मा जी का आशीर्वाद माना जाता है। इस फूल की खास बात यह है कि यह पौधा सूर्योदय की बजाय सूर्यास्त के बाद रात में ही खिलता है और सुबह मुरझा भी जाता है। वैसे तो यह फूल एक वर्ष में ही खिल जाता है, लेकिन कई लोगों के यहाँ यह पाँच वर्ष, ग्यारह वर्ष या इक्कीस वर्षों में खिलता है, लेकिन कई कई लोगों के यहाँ हर वर्ष यह फूल खिलता है और गिनतियों में खिलता है। एक, ग्यारह, इक्कीस, पाँच इस तरह की गिनतियों में यह फूल खिलता है। किसी किसी के यहाँ इक्यावन और एक सौ एक फूल देखने को मिले हैं। सारे फूल एक साथ खिलते हैं। माना गया है कि जिसके यहाँ भी यह फूल खिलता है वह बहुत भाग्यशाली माना गया है। सुख समृद्धि से भर देता है और फूल ना तो बेचे जाते हैं और ना ही यह फूल खरीदे जाते हैं। इसे सिर्फ भगवान को चढ़ाया जाता है और यह ब्रह्मा जी का आशीर्वाद है। ब्रह्मा जी की मूर्ति घर में नहीं रखी जाती है, इसीलिए भगवान शिव को यह फूल अर्पित किया जाता है और माना गया है कि माँ नंदा को भी यह फूल बहुत ही प्रिय है। माना जाता है कि इस फूल की पंखुड़ियों से अमृत की बूंदें टपकती हैं। इससे निकलने वाले पानी को पीने से थकान मिट जाती है और कई गंभीर रोग ठीक हो जाते हैं। इससे पुरानी काली खांसी का भी इलाज किया जा सकता है। इससे कैंसर सहित कई खतरनाक बीमारियों का इलाज होता है। यह तालों या पानी के पास नहीं बल्कि ज़मीन में ही उगता है।
पौराणिक मान्यताओं के अनुसार ब्रह्म कमल भगवान शिव का सबसे प्रिय पुष्प है। केदारनाथ और बद्रीनाथ के मंदिरों में भी ब्रह्म कमल ही प्रतिमाओं पर चढ़ाए जाते हैं। और जब भगवान विष्णु हिमालय क्षेत्र में आए तो उन्होंने भोलेनाथ को एक हज़ार ब्रह्म कमल चढ़ाए थे, जिसमें से एक पुष्प कम हो गया था। तब विष्णु भगवान ने पुष्प के रूप में अपनी एक आंख भोलेनाथ को समर्पित कर दी थी। तभी से भोलेनाथ का एक नाम कमलेश्वर और विष्णु भगवान का एक नाम कमल नयन पड़ा। यह फूल भगवान ब्रह्मा का प्रतिरूप माना जाता है और इसके खिलने पर भगवान विष्णु की शैया दिखाई देती है। यह माँ नंदा देवी का भी प्रिय पुष्प है। इसे नंदाष्टमी के समय तोड़ा जाता है और इसके तोड़ने की भी विशेष सख्त नियम होते हैं, जिसका पालन किए जाना अनिवार्य होता है। इससे बुरी आत्माओं का भय नहीं रहता और बुरी आत्माएं भगाई जा सकती हैं। अब आपको बताते हैं, इस पुष्प का उल्लेख महाभारत में भी मिलता है। आख्यान है कि इसे पाने के लिए द्रौपदी विलक हो गई थी। तब भीम ने इसे लाने के लिए हिमालय की वादियों में गए थे और वहाँ उनका सामना हनुमान जी से हुआ था। भीम ने उन्हें एक वानर समझकर उनकी पूंछ हटाने का कहा, परंतु हनुमान जी ने कहा कि तुम शक्तिशाली हो तो यह पूंछ तुम ही हटा लो।
परंतु भीम ने ऐसा नहीं कर सकता था। तब उसे समझ में आया कि ये तो साक्षात हनुमान जी हैं। तब भीम को अपनी भूल का एहसास हुआ और भीम हनुमान जी के साथ ही उस पुष्प की तलाश में निकल गया और भीम ने उस पुष्प की तलाश की जिसे ब्रह्म कमल के नाम से जाना जाता है। ब्रह्म कमल एक चमत्कारी फूल ही नहीं बल्कि अद्भुत फूल भी है। यह वर्ष में एक बार उगता है। अगस्त और सितंबर में इसके फूल खिलने लगते हैं और वह जिसके घर में भी खिलता है वह बहुत भाग्यशाली होता है, क्योंकि यह फूल एक बार एक साल में खिलता है। अगर एक साल में ना खिले तो फिर पाँच साल के बाद खिलता है, पाँच साल के बाद ना खिले तो फिर ग्यारह साल में खिलता है। इस तरह यह फूल सालों के हिसाब से खिलता है और किस्मत से ही यह लोगों के घर खिलता है। इसके फूल खिलते ही और वह भी चार घंटे के लिए खिलते हैं और शाम होते ही यह फूल खिलना शुरू हो जाता है। ठीक बारह बजे रात तक यह फूल पूरा खिल जाता है और इससे अलौकिक तेज निकलता है जो अंधेरे में भी एकदम सफ़ेद उजाला देता है। अधिकार अधिकतर हिमालय के राज्यों में ही पाया जाता है, परंतु आजकल लोग इसे घर में गमले में भी लगा सकते हैं। यह आसानी से उग जाता है, लेकिन यह वृक्ष आसानी से नहीं मिल पाता। ब्रह्म कमल एक पवित्र फूल है। कुछ शोधों के मुताबिक इस पौधे को आप ऐसे स्थान पर लगाएँ जहाँ पर औरतों की मासिक धर्म की परछाई भी ना पड़ती हो। ऐसी जगह पर लगाएँ जहाँ अधिकतर लोगों की नज़र ना पड़ती हो। ऐसी जगह पर इस पौधे को उगाना चाहिए और अधिकतर लोग ऐसे छिपा करके उगाएँगे तो यह पौधा बहुत ही जल्दी फूल देने लगता है। ऐसा कहा गया है कि इसकी पंखुड़ियों से टपकने वाली बूंदें अमृत के समान होती हैं। हमारे यहाँ भी यह फूल पाँच खिले हैं। दो फूल एक दिन पहले आए थे और ये तीन फूल आज खिले हैं। यह फूल मैं आज आपको दिखा रही हूँ। यह किस्मत वालों को ही इस फूल के दर्शन हो पाते हैं। मैंने सोचा कि आप लोगों को वीडियो के द्वारा ही इस फूल के दर्शन करा दिए जाएं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पूजा पाठ, कथा कहानी और ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं अलग-अलग वीडियो लेकर आती हूँ। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फैमिली फ्रेंड्स में। और अगर आप लोगों को यह पौधा चाहिए तो आप मुझे कमेंट के द्वारा बताएं। आप मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आप लोगों तक यह पौधा पहुंचा सकूं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय माता दी। दोस्तों, पूजा पाठ से रिलेटेड हर एक वीडियो मैं अपने चैनल पर डालती हूँ, आप लोग ज़रूर देखिएगा। लेटेस्ट मैंने बहुत से पेड़ पौधों के ऊपर भी वीडियो डाले हैं, शमी के फूल भी डाले हुए हैं और पान के पत्ते भी मेरे यहाँ लगे हुए, पान का पौधा कैसे लगाया जाता है। दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा। आप लोग कोई जानकारी और भी जानना चाहते हैं तो मैं अगला वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। कमेंट के द्वारा आप प्रश्न पूछ सकते हैं।
और बता सकते हैं कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय माता दी।